गाइस, अगर आपको बोलना हो कि मैं कोई भी खतरा उठा सकता हूँ या मैं अपने परिवार के लिए कोई भी खतरा मोल ले सकता हूँ, तो इंग्लिश में हम इसे कैसे बोलेंगे? गाइस, इंग्लिश में हम इसके लिए यूज़ करेंगे एक बहुत ही interesting phrase, go through fire and water. Go through fire and water. इसका मतलब होता है कोई भी खतरा मोल लेना, कोई भी खतरा उठाना, या तो किसी चीज़ को पाने के लिए कुछ भी कर गुजरना, किसी भी हद तक चले जाना, किसी भी डिफ़िकल्टी को फेस कर लेना, किसी भी प्रॉब्लम को फेस कर लेना, उसके लिए हम यूज़ करते हैं go through fire and water. चलिए कुछ एग्जाम्पल्स की हेल्प से समझते हैं। जैसे आपको बोलना हो कि मैं कोई भी खतरा मोल ले सकता हूँ, तो आप कह सकते हैं I can go through fire and water. I can go through fire and water. मैं अपने परिवार के लिए कोई भी खतरा उठा सकता हूँ। I can go through fire and water for my family. I can go through fire and water for my family. मैंने यहाँ तक पहुँचने के लिए बहुत खतरे उठाए हैं या बहुत खतरा मोल लिया है, तो आप कह सकते हैं I went through fire and water in order to reach here. I went through fire and water in order to reach here.
तो गाइस, ये थी आज की फ्रेज जो विद एग्जांपल्स हमने लर्न की इस वीडियो में। आप इसे लर्न कर सकते हैं, अपनी कॉन्वर्सेशन में यूज़ कर सकते हैं, ये बहुत यूज़फुल है। तो चलिए गाइस, आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the time, all the best, good luck.